कि आज यहां हम कॉंग्रेस पार्टी का मैनिफेस्टों इनोगरेट करने आए हैं मुझे याद है कुछ महीने पहले हमने तेलंगाना में आपसे वाइदे किये थे ऐसी ही मीटिंग थी हमने अपनी गैरेंटीज की बात आपके सामने रखी वोही काम हम नैशनल लेवल के लिए आज कर रहे हैं मासा लखिंदा इकड़े तेलंगाना शासन समय निकल बुंदू माँ गैरेंटी लिकड़े आविश्करिंच नहूं अधे विदंगा जातीयस्तायलों कॉंग्रेस मैनिफेस्टों जातीयस्तायलां कॉंग्रेस गैरेंटी लेनी इपार्लमेंट निकल मुंदू मी अंदर मुंदू आश्करिंच बोत नानूं जब हमने आपको गैरेंटी दी थी उन्हें हमने कॉंग्रेस पार्टी की गैरेंटी जरूर कहा था मगर सच मुच में वो आपकी गैरेंटी थी आपकी अवाज थी जब हमने 500 रुपए सिलिंडर की बात की थी 200 यूनिट मुफ्त बिजली की बात की थी ग्रह लक्ष्मी की बात की थी फ्री बस ट्रविल की बात की थी तो वो हमने आपकी अवाज सुनकर गैरेंटी ज निकाली थी आज तेलंगाना के सब लोग जानते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी ने जो वाइदे किये थे उन वाइदों को कॉंग्रेस पार्टी पूरा कर रही है तेलंगाना लो प्रजानी कानी के अंदर की तेलसू ये माद आईते में में निकलम हुंदू ये गैरेंटी से तो चप्वेमों अन्नी गैरेंटी सू इची माद निलबेट कुंटर विश्यों मी अंदर की तेलसू हिंदूस्तान में 40 साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी है मगर तेलंगाना में तेलंगाना की सरकार ने 30,000 लोगों को सरकारी नौकरी दी है और कुछी समय में 50,000 और लोगों को सरकारी नौकरी मिलने जा रही है मत्तम भारत देशम लो निरुद्ध्योंग समस्य चाला तीवरंगा उन ये समय उनलो मन तेलंगाना प्रभुत्तों मुपई वेला उद्ध्योंगालू अलड़ी इचिंदी मरो याबै वेला उद्ध्योंगालू गुडा इवबोतल विच्चे ने मन जेसनानू तो जैसा हमने तेलंगाना के साथ किया वैसा ही हमने अपने मैनिफेस्टों के साथ किया ये विदंगा यी ते तिलंगा नो मात इची निलबेट कुन नंवो अधे विदंगा जाती असता ये मैनिफेस्टों लोग उड़ा निलबेट को बोत रजेपी निमनजी असतनानू ये जो manifesto है ये हिंदुस्तान की जनता की आवाज है ये Congress Party की आवाज नहीं है आपके दिल में जो था लाकों लोगों के दिल में जो था उसे Congress Party ने सुना और उसे हमने manifesto में डाला ये manifesto के वलों Congress Party ये manifesto का दू बारत देश नहीं प्रजलियों का कोरिक में रखू ये manifesto तैर जेड़न जरीगिंदी मी मनस लोगन माट ये manifesto लो प्रतिप पहुँझे जिनमू manifesto की आत्मा जो है वो पांच guarantees की है ये manifesto लो आई वो guarantee लो ये manifesto का आत्मा लांटी वेंजे पिने माना जेस्टना नूँ सबसे पहले पेरोजगारी के लिए हिंदुस्तान के युवाओं के लिए साल में एक लाख रुपे की salary वाली नौकरी हर युवा को मिलेगी बारत देशन लो निरुद्योगल अंदर की अतित्वरलो बारत देशन लो निरुद्योगल अंदर की लक्षरूपाईल जीतन तो उद्योग में पिछे बोतु नामू तो हमने एक apprenticeship का कानून बनाया है इसमें हिंदुस्तान के हर युवा को जैसे हम मन्रेगा में रोजगार की guarantee देते हैं वैसे हिंदुस्तान के हर युवा को एक साल की apprenticeship की guarantee मिलेगी मन्रेगा लो ये विदंगाई ते ग्रामी न युवत की उपादिकल्पिस्तु नमो मत्तम भारत देशम लो युवत की ओका समस्तुरम पाटू apprenticeship लो ट्रेनिंग इचे guarantee इवो बोतु नमो ये public sector में होगी, private sector में होगी, healthcare sector में होगी, education sector में होगी, सब sectors में हम हिंदुस्तान के युवाओं को एक साल की apprenticeship एक लाख रुपै की देंगे और ये युवाओं के लिए हमने सिरफ एक बात रखी है क्योंकि बाशन के लिए इतना टाइम नहीं है तो जो सब कुछ हम कर रहे हैं वो मैं बोल नहीं रहा हूँ सिर्फ एक युवाओं की guarantee यहाँ आपके सामने रख रहा हूँ मगर अगर आप manifesto में देखेंगे तो युवाओं के लिए अनेक और वाइदे हमारे manifesto में है आप जानते हो कि हिंदुस्तान की महिलाएं हमारे भविष्चे की देखबाल करती है बारत देशन लो महिलाव मना भविष्चे तो जुस कुंटराजेपी ने मना यह सुनारू और जो महिलाए जॉब करती है वो दो जॉब करती है उद्योगार जैसे महिलाव रूंड उद्योगार जैसे पिगुडा ने मना यह सुनारू एक आफिस में जाकर या मजदूरी करकर और दूसरी घर में जो वो अपने बच्चों की और परिवार की रक्षा करती है उनके लिए काम करती है महिललू लेबर गा फुलाल लो आफिस लो पंजेस्तू इंटिरुगुडा मतावू छुष कुंटारू रूंड उद्योगार जैस्तुना जैपी ने बाविस्तुनानू और हिंदुस्तान में मोधी सरकार के आने के बाद करोणों लोग फिर से गरीबी में घुज गए है बारत देशन लोग नरेंद्र मोधी प्रभु तोचितरवाता चाला बंदी मल्ली निरुपेद लाई पुए है रूँ इसलिए हम एक नारी न्याय कानून लाएंगे अंधुकोस में नारी न्याय इंटे महिल लेकु न्यायों मैं थिश्कराबोत नमू नारी न्याय हिंदुस्तान के हर गरीब परिवार की एक महिला के बैंक अकाउंट में साल में एक लाख रुपेद डालेगी ये क्रांतिकारी कदम है इससे पूरे देश का चहरा बदल जाएगा आप सोचिए हिंदुस्तान के सबसे गरीब परिवारों को कम से कम एक लाक रुपिया सीधा बैंक अकाउंट में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार देने जा रही है इसका मतलब हिंदुस्तान में कोई भी ऐसा परिवार नहीं होगा जिसकी आमधनी एक लाक रुपे प्रति साल नहीं होगी अंटे मत्तम भारत देशम लो उक्क कुटुम्बारी गुडा आदायों समस्रों आदायों लक्षरूपाल गंटे तक्वा उंडबोदों जेपी ने मना जेस्तनानू तीसरा वाइदा किसान न्याय मूडो हामी रही तुल अकिन न्यायों आप जानते हो कि आज हिंदुस्तान में रोज हजारों किसान आतम हत्या करते हैं इस देश में रोज तीस किसान आतम हत्या करते हैं नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों का सोला लाख करोर रुपिया कर्जा माफ किया है मगर किसानों का एक रुपिया कर्जा माफ नहीं किया इसलिए किसान न्याय के माधियम से हम किसानों का कर्जा माफ करेंगे और लीगल MSP की गैरंटी देंगे अंदुको समय राबो ये कॉंग्ने सबुत्तों कंदी खनीस मदद तरह MSP की चट्टपदत कालपिस्तों जेपिने मन जर्स्तानों हिंदुस्तान के किसानों को उनके प्रोडक्स के लिए उनके प्रोड्यूस के लिए मिनिममम सपोर्ट प्राइस कानूनी मिनिममम सपोर्ट प्राइस मिलेगी और स्वामी नातन फॉर्मिला के मुताबिक मिलेगी खनीस मद्दत दरा मेस्पी बुड़ा मेस्वामीनातन फॉर्मुला प्रकारों इवो बहुत नामों चोता वाइदा श्रमिक ने आये नालगों में कारेंटी हम मिनिममम वेज लाएंगे कार्मिक लखी कूली लखी मिनिममम वेजेस थीस करा बोथ नामों मन्रेगा के लिए और दूसरे मज़़ूरों के लिए कम से कम 400 रुपय प्रती दिन की मिनिममम वेज हम लागू कर देंगे मन्रेगा लोगानी इतला पन लोगानी मिनिममम वेजेस रोज की नाल गंदल रुपयलू प्रकटिंचे बोथ नामों और पांचमा वाइदा चाहिद सबसे जरूरी और एतिहासिक वाइदा हिंदुस्तान में पचास परसेंट आबादी पिछडे वर्क की है 15 परसेंट अबादी दलितों की है 8 परसेंट अबादी आदिवासियों की है अगर आप इन सब को मिला दें तो 90% अबादी इन लोगों की बनती है इव अन्य मिल गल्पते तोंबई परसंट जनाबा इपड़ुने इन फिना कैटिकरी स्लोग तारू मगर आप अगर हिंदुस्तान के संस्ताओं को देखो इंस्टिटूशन को देखो बड़ी-बड़ी कंपनियों को देखो तो इन में से आपको कोई भी उन कंपनियो में उन इंस्टिटूशन्स में उन संस्ताओं में नहीं दिखाई देता इन तोंबई परसंट जनाबार इंची इपड़ु व्यवस्त लो इंस्टिटूशन्स लो यवरु मिक आउपड़रू मीडिया की सबसे बड़ी कंपनी की लिस्ट निकालिये उनके मालेकों में आपको एक पिछड़ा वर कभी अक्ति एक धलेत एक आदिवासी नहीं मिलेगा मीडिया कंपनी लो मिल जूशते मीडिया कंपनी ओनर लो यवरु गुड़ा बीसी लुगानी सबसे बड़ी 200 कंप़नियों के मालेकों की लिस्ट निकालीये बारत देशन लो मिरू प्रेद्ध कंपणियर लिस्ट उस्ते इरुकरबड़ी ने वर्गाल यवरू आउपड़रू उसमें आपको एक पिछड़ा वर्ग कवियक्ती नहीं मिलेगा बारत देशन लो ने प्रेद्ध कंपणियर लो बीसी एसी एस्ती ओनर्स यवरू मिक आउपड़रू एक गलित नहीं मिलेगा एक गरीब जेनरल कास का नहीं मिलेगा एक माइनोरिटी नहीं मिलेगा एक आदिवासी नहीं मिलेगा उकका दलित उड़गानी उकका आदिवासी गानी उकका माइनोरिटी गानी हिंदुस्तान की सरकार को 90 लोग चलाते हैं बारत देशों युक का प्रभुतो तुम्बई मंदी आये सदिकार नड़कता रू 50% पिछणों की अबादी है 90% एरकबटिवारुना रू 90 आये सबसर में से सिरफ तीन आये सबसर ओबिसी वरके हैं देशानी नड़पिच्चे तुम्बई मंदी आये सबसर लो केवलों मुग्गुरू बीसीलों न माट इदि वास्तवमों आपकी अबादी 50% और आपकी हिस्सेदारी 5% मी जनाबा 75% मी भागस्वामियों केवलों 3% न जेपिने मरायस्तनानू आदिवासियों की अबादी 8% 90 में से सिरोफ एक आदिवासि गिरिजेनलों आदिवासालों 90% उन्टे ये तुम्बई लो उककड़े उककड़ू गिरिजेन नाडू दलितों की अबादी 15% दलित अपसर 90 में से 3% तुम्बई मंदिलो दलितुलों केवलों मुग्गुरू दलितुला जनाबा संक्यव पदियन परसेंट न जेपिने मनाजेस्तनानू और अगर आप बजट को देखें तो अगर 100 रुपे खर्च होता है तो दलित आदिवासी पिछड़े वर के अपसर सिरफ 6 रुपे कर निड़ने लेते हैं तो सचाई ये है भाईयों और बेहनों कि हिंदुस्तान की 90% आबादी कि इस देश में हिस्सेदारी है ही नहीं अटे देशन लो 30% जनाबा उनना BC, SC, ST, MINORITY लगी देशन लो सर्याइन बागे स्वामियों ले दुआजे अपिने मनविज असनानों तो पहला काम डॉक्टर कहता है एक्सरे कराओ एक्सरे से सच्चाई दिख जाती है एक्सरे तो नहीं निजम बाइट को स्टेशन जेपी बनाविज असनानों एक्सरे के बाद डॉक्टर सही निर्ने ले सकता है एक्सरे थीस कुरे तरवात ने डॉक्टर सरीय निर्नें दिसको गल तडू इसलिए हमने वाइदा किया है कि जैसे ही हमारी सरकार आएगी जो हमने तेलेंगाना में किया जाती जनगर्ना को हम पूरे देश में इंप्लिमेंट कर देंगे अन्दु कुलाला जेनकर्न चेवोत नामू देश का एक्सरे कर देंगे दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा बारत देशों का एक्सरे तेशी ये दी निजमों आईदी बाइट बढ़ाएद में कोर कुट्ट नामू पिछले वर्ग को दलितों को आदिवासियों को गरीब जेनरल कास के लोगों को माइनोरिटीज को पता लग जाएगा कि इस देश में उनकी भागीदारी कितनी है इसके बाद हम फाइनेंशल और इंस्टिटूशनल सर्वे करेंगे अदे विदंगा आर्दिक परवाएना व्यवस्तागोएना सर्वे गुड़ जेईंचे बहुत नामू ये पता लगाएंगे इंदुशनल किसके हाथों में है कौनसे वर्ग के हाथ में है ये विदंगा बारत देश्यों योका धनवो ये वर्गंद गरूंदी ये करूंदो में मुद्यल्स कुंटामू और इस एतिहासिक कदम के बाद हम करांतिकारी काम शुरू करेंगे जो आपका हक बनता है वो हम आपके लिए आपको देने का काम करेंगे मी हक कही ते दुन्दो मी हक को प्रकारों में कि वह बोत नंजेपी ने मनवियस तुनानू चाहे वो मीडिया हो, ब्यूरोक्रेसी हो, हिंदुस्तान की सब संस्ताइँ हो वहाँ मात की जगे बना कर आपको हिस्सेदारी देंगे भारत देशन लोह उन अन्नी समस्तल हो ब्यूरोक्रेसी गानी, मीडिया कंपणी ने गानी इतला समस्तर लोग उड़ा यवरी बागस्वाम यवर गोच्चे विदंगा में माडुगुल दिसकुटा वंज येपिने मना जेस्तुनारू बाई और बेनों आपके यहाँ आपके पिछले चीफ मिनिस्टर ने सरकार कैसे चलाई थी हजारों लोगों के उन्होंने फोन टाप किये बेलमंदी फोन लुट टापिंग जेसिंडू और यहां की जो इंटेलिजन्स की एजन्सीज थी टैक्स की एजन्सीज थी पुलीस थी उनका उन्होंने गलत उप्योग किया माजी मुख्यमंत्री इंटेलिजेन्स वाडल्लू पॉलीस वाडलनी दुर्वीन योगन जेसि अंदरी फोन लू येवितंग टाप चेसेरों मेर अंदरू मीडिया लो चूस्तु नरू हजारों लोगों का फोन टैप किया और सरकार बदलते ही सरकार का डेटा सरकार के कंप्यूटर नदी में फेक दिये बेलमंदी फोन प्रभूत्वों मारगाने प्रभूत्तु नगरून गत प्रभूत्वों डेटा मत्तंगुडा दमसं जेसेरों मगर जो उन्होंने सरकार चलाई थी जराकर ठमकाकर एक्स्टोर्शन करके उन्होंने आपसे आपका धन्चीना था समाजन लो बयंतो नड़ पिछिन विश्यों मिरू गमनिंचाली रात को फोन कॉल आता था आपको धमकाये जाता था और आपसे पैसे आपके पैसे छीने जाते थे आपसे लूटे जाते थे आज तलंगाना में कारवाई शुरू है और सच्चाई आपके सामने है तलंगाना लोग तो यहां आपके पिछले चीफ मिनिस्टर ने किया वो दिल्ली में प्रधान मंत्री और बीजेपी के लोग कर रहे है इकड़ा माजी मुख्यमंत्रे पनहीते जेशिंडो दिल्ली लो नरेंद्र मोधी प्रभुत्तों गुडा अदेय पन जेसन जेपिने मनो जेसना नू जिसको पहले इनफॉर्स्मंट डे्रेक्टरेत कहा जाता था वह आज एकस्तोर्शन डेटरेत बन गया है गतनलो एन्फोर्स्मेंट डिरेक्ट्रेटर ने केंद्र समस्ता इपुट एक्स्टोर्शन डिरेक्ट्रेटर अंटे बलवन्तबु वसूल्ला डिपार्टमेंट का हमारें दी बीजेपी दुनिया की सबसे बड़ी वाशिंग मशीन चला रही है बीजेपी प्रपंचन लोने वाशिंग मिशीन नड़पिस्थुन्दी और देश के सबसे भरष्ट मंत्री सबसे भरष्ट नेता नरेंद्र मोदीजी के साथ खड़े हैं देशम लो अत्यंत अविनीति परलू अविनीति मंत्रलू अंदर गुडा नरेंद्र मोदीजी तो निलबटर याला एलेक्शन कमिश्ण में नरेंद्र मोदीजी ने लोग बेठाए और दुनिया गा सबसे बड़ा स्कैम एलेक्टोरल बॉंड्स का स्कैम है पैसा दो धन्दा लोग पैसल वसूल जेसी व्यापा रहूं बिजनेस इचिना चरित्रा कद बीजेपी प्रभुत अजेपी ने मना जेसना एलेक्टोरल बॉंड्स की आप लिस्ट निकालिये और उसमें साफ दिखता है मिर एलेक्टोरल बॉंड्स अंटे पोलिटिकल पार्टीस की बड़ी बॉंड्स इचिने वाले लिस्ट दूस्ते वालब व्यापारालू वालब बॉंड्स की ए सम्मंद उन्दो स्पष्टम होतने जेपिने मना जेसना नू एक दिन CBI कमपनी को धमकाती है उसी महीने वोही कमपनी BJP को गरोणो रुपे पकड़ा देती है CBI समस्त व्यापार स्फिलनू व्यापार कमपनी नी भई पेटिच्ची अधे नला आ कमपनी BJP की एलेक्टरल बॉंड द्वारा डोनेशन चेसे उदारलू एन्ना होंजे पिने मना जेसना हजारों करोड रुपे का इंफ्रास्ट्राक्चर प्रोजेक्ट कमपनी को मिलता है उसी से 15-20 दिन पहले कमपनी BJP को करोणो रुपे पकड़ाती है वेल कोटल प्रोजेक्ट़ लूँ वेल कोटल इंफरास्ट्रॉर्ट्स्रक्च हर्सीं हरूँ वालल धेगर उन्डबपरते वालल की समस्तरके इलूट्णि कित्ची अलेक्टरल बहुतल द्वारा वसूल जेस कुट्टु नारू कॉंग्रेस पार्टी के सारे के सारे बैंक अकाउंट बंद कर दिये कॉंग्रेस पार्टी की चेंदिना बैंक अकाउंट लू अन्नी गुड़ा यह बीजेपी प्रभुत्तों सीजेशिंदी मूसे इसने विश्यमिक तलवाले मगर हम इन लोगों से नहीं डरते हैं यहां पर हमने बीजेपी की बीटीम को हराया आने वाले चुनाव में हम एटीम को हराने जा रहे हैं त्यलंग आना लो बीजेपी बीटीम ने ओड़ी चिनाओ इपर देशन लोग बीजेपी ने ओड़ींच बहुत ना वो Constitution हिंदुस्तान के सब लोगों की रक्षा करता है राजजांगों बारत देश प्रजला की रक्षन कर गिस्तुंदी चाहे वो दलेतों आदिवासी हों पिछडे लोगों मैनोरिटी के लोगों गरीब हो सब लोगों की रक्षा Constitution करता है राजजांगान द्वाराने दलितलू आदिवासीलू मैनोरिटीलू बीसीलू विल अंदरी रक्षना मना राजजांगान चेस्तुंदी बीजेपी Constitution को रद करना चाहती है बीजेपी केंद्रवलो राजजांगानी रद्दु जेदल्च कुना दी हम Constitution को कभी नहीं रद्द होने देंगे मेमो राजजांगानी रद्दु जेएनी हमो ये लड़ाई Constitution और लोगतंत्रों को बचाने की लड़ाई है नरेंद्र मोधी जी तीन चार परसेंट लोगों के लिए काम करते है उनके पास मीडिया धन Intelligence Agencies, CBI, ED सब कुछ है हमारे पास सच्चाई और जनता का प्यार और जीत सच्चाई और जनता की होती है आकरी बाद मैनिफेस्टों में हमने फिशिंग कम्यूनिटी के लिए मच्चवारों के लिए भी जबरदस काम किया है मैनिफेस्टों लो अन्नी कम्यूनिटी लोड़ा सरीय इनन न्याइंग जेस नहीं जेपिने मनेजर सना रो दीजल की सबसिडी और आपके लिए फिशर्मैन के लिए को अपरिटिव बैंक हम लागू करेंगे चाबल बट्टे वाला की दीजल सबसिडी अधे विदेंगा फिशर्मैन कोपरेटिस की मेमू ठक्वा दरतों लोड लिपिस्ता हूं जेपिने मनेजर सना रो मैंने आज पांच वाइदे आपके सामने रखे नेन मनंदो आयदो मातर में आईदो हामिल मंदू चंणू बगर यह हमारे सिरुव पांच वाइदे नहीं है पानि इदी के वलो आयदो मैंadora घरन tau म आयदो हामिल मात्र में खादू अंजब्तत युवाओं के लिए मैंने आपको सबसे बड़ा वाइदे आपके सामने रखा मगर पांच और वाइदे हैं वैसे ही महिलाओं के लिए और पांच वाइदे हैं किसान और मज़्दूर और पिछले वर्ग के लिए भी अलग अलग पांच पांच वाइदे हैं यह मैनिफेस्टो क्रांतिकारी मैनिफेस्टो है यह हिंदूस्तान के चहरे को बदलने वाला मैनिफेस्टो है यह हमारा मैनिफेस्टो नहीं है यह हिंदूस्तान की आत्मा का मैनिफेस्टो है आपका मैनिफेस्टो है हमने आपकी मन की बाद सुनकर आपके जो दिल में है उसे सुनकर उसे समझ कर यह मैनिफेस्टो बनाया है और इस मैनिफेस्टो को आप लोग ध्यान से पढ़िए ध्यान से देखिए क्योंकि अगर आप इसको अच्छी तरह देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि यह मैनिफेस्टो हिंदुस्तान को बदल सकता है गरीबों की किसानों की महिलाओं की युवाओं की जिन्दगी बदल सकता है और आप ये भी जानते हो तेलेंगाना में बहुत अच्छी तरह जानते हो अगर कॉंग्रेस पार्टी आपसे ऐसे वाइदे करती है तो कॉंग्रेस पार्टी उन वाइदों को डिलिवर कर देती ये विदंग नहीं ते तेलेंगाना लो ये गारेंटी लिछ नमो ये माते इची नमो निलबेट कुन नमो बारत देशन लोग उड़ा ये गारेंटी लिछी निलबेट कुन्टे हो जेपिने माना जेस्तुरानूं मैं यहां राजनेतिक भाषन दिया हूँ ने निकड़ा ओक पॉलिटिकल स्पीज चैनों मगर मेरा और आपका रिष्टा राजनेतिक नहीं है खानी नाको मी कुन्न संबंदाओं राज कियालक अतीता गवां ये पिने मना जेस्तुरानूं और आप जानते हो सोन्या जी तो हैं आपकी उन्होंने आपकी मदद की मगर दिल्ली में मैं भी आपका सिपाई हूं मीकु तेल्सू सोन्या गांजिगार मी एमबड़ु नरू दिल्ली लो नेनुगडा मी एमबड़ु नंटां जेपि मीक मातिस्तु नानूं और आप जानते हो कि तेलंगाना के युवाओं ने तेलंगाना की जन्ता ने मुझे इतना सा इशारा किया मैं यहां आपके लिए हाजिर हो जाऊंगा जब तक मैं जीवेत हूं तेलंगाना के छोटे से चोटे बच्चे ने मुझे बुलाया मैं यहां हाजर हो जाऊंगा और मैंने मैंने आपको मैंने आपको कहा था ति आपने एक निया स्टेट बनाया आपने एक सपना देखा और के सी आर जी ने उस सपने को तोडने का काम किया यह हिंदुस्तान का सबसे निया प्रदेश है और मैं चाहता हूँ कि यह प्रदेश हिंदुस्तान के सारे प्रदेशों को रास्ता दिखा पाए और इसमें मैं आपके चीफ मिनिस्टर हमारे सब नेता कॉंग्रेस पार्टी के हर कारे करता और तेलेंगाना के युवा तेलेंगाना की जनता एक साथ मिलकर काम करेंगे और मैं चाहता हूँ कि एक दिन मेडिन तेलेंगाना मेडिन चाइना का मुकाबला करें और फिर पूरा देश के है अगर मेडिन तेलेंगाना हो सकता है, तो मुत्तर प्रदेश हो सकता है, मेडिन राजस्तान हो सकता है तो यह मैसिज मैं चाहताँ कि आप देश को देए और देश में, BJP के लोग नफरत रिलाते है बत्तम भारत देशन लो बीजेपी पार्टी समाज उन लो विद्वेशों फाइलाइस तुन्दी एक धर्म को दूसरे धर्म से लडाते हैं उका मतानी इनको मतन तो कोट्लाडग वेट तुन्दी बगर तेलंगाना में नफरत के बाजार में आप सबने मोहबत की लाकों दुकाने खोली हैं यहाँ पे सब लोग मिलकर प्यार से इज़त से काम करते हैं इकड़ा अंदर गुडा कल सिमेल सी प्रेमतों अभिवानतों पनिजेडों नेंतों संतों शिस्तुनानू तो यह भी मैसेज तेलंगाना से पूरे देश में जा रहा है यह संदेश अंगुडा यह कल सिमेल सिपन्जे संदेश नहूं तेलंगाना निची मत्तम पारत्य शंपो तुन्दी शाम का समय है आप दूर दूर से आए आपको वापिस जाना है मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जे हिंद जे तलंगाना मीरु चाला धूर नुचच्च्चारों मी अंदर की पेर पेरु पेरु ना ना तरिवाद दिले सुनारों